हरदोई में अवैध खनन की सूचना पर पहुँची एसडीएम पर हमला। हरदोई में खनन माफिया के हौसले बुलंद। आईएएस अफसर दीक्षा जैन एसडीएम सदर हैं। उन्हें सूचना मिली थी कि हरदोई के कुल्लही नहर पटरी पर ट्रैक्टर मालिक और चालक बालू का अवैध खनन कर रहे हैं। खनन माफिया की सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुँची जॉइंट मजिस्ट्रेट ने पिहानी कोतवाल को सूचना दी और खुद मौके पर पहुँच गईं। उनकी सुरक्षा व्यवस्था में लगे होमगार्ड शत्रुघ्न लाल ने घटना की जानकारी बताते हुए कहा कि वह मौके पर पहुँचे तो आठ ट्रैक्टर खड़े थे। नहर से बालू निकालकर ट्रालियों में भरी जा रही थी, लोडिंग की जा रही थी। मजदूरों से ट्रैक्टर मालिकों और चालकों के बारे में जब जानकारी शुरू की गई तो करीब वहाँ पर हथियार बंद पचास लोग मौके पर लैस होकर पहुँच गए और जॉइंट मजिस्ट्रेट व उनकी टीम से धक्का मुक्की करने लगे। सुरक्षा गार्ड शत्रुघ्न लाल ने बताया कि यह सब होता देखकर उन्होंने तुरंत बीच बचाव किया। तब तक लोग मौके से भाग चुके थे। घटना की सूचना मिलने के बाद में मौके पर पहुँचे एएसपी पश्चिमी और सीओ हरियावां ए के त्रिपाठी, पिहानी कोतवाल दिलेश कुमार सिंह और सीओ सिटी विकास जायसवाल ने मौका मुआयना किया है। इस घटना के बाद यह तो कहना गलत नहीं होगा कि हरदोई में खनन माफिया के हौसले कितने ज्यादा बुलंद हैं।